रिजल्ट बढ़िया रहा सर, लेकिन हम इस बार टॉपर्स में नहीं रहे।
कॉपी का जो चेकिंग है उसमें कुछ ना कुछ गड़बड़ी है, जिसके कारण यहाँ का रिजल्ट और भी ख़राब होते जा रहा है।
बोर्ड एकदम कमिटेड है कि एक फरवरी से परीक्षा लेना है, पढ़ाई हो नहीं हो इस पर कोई फोकस।
रिजल्ट प्रभावित हुआ है उसका कारण है कि लॉकडाउन एक सबसे पहला कारण है, जहाँ पे इन्वायरमेंट हम लोग को मिल पाता है यहाँ पे वो घर पे नहीं मिल पाता है सर।
पढ़ाई तो ठीक ही चल रही है, बस टीचर की कमी है, परमानेंट टीचर रहने चाहिए यहाँ पे, तो हम लोग को गेस्ट फैकल्टी से काम चलाना पड़ता है।
हम लोग बेस्ट दिए हैं, क्या पता बाहर से बेस्ट ना है, हम लोग जितना अच्छा लिखे क्या पता वो सही से चेक नहीं किए हो। तो हमारे बच्चे बेस्ट कर रहे हैं सर, अब हम रिजल्ट का नहीं बता सकते क्यों ख़राब आ रहा है।
नमस्कार, Live Cities देख रहे हैं आप और मैं आपके साथ राजेश। सिमुलतल्ला के आवासीय विद्यालय में मौजूद हूँ, टॉपरों की फैक्ट्री में मौजूद हूँ, लेकिन इस बार जो इंटरमीडिएट का रिजल्ट आया है उसमें सिमुलतल्ला से एक भी टॉपर नहीं है। हमारे साथ मौजूद हैं इस वक्त विद्यालय के, सिमुलतला आवासीय विद्यालय के छात्र और छात्राएं, आप देख सकते हैं यहाँ पर मौजूद हैं। हम बात करते हैं उनसे, जानना चाहते हैं क्या कारण रहा, आगे फिर कैसा रहेगा। क्या नाम हुआ आपका?
प्रतीक सागर।
किस क्लास में है?
कक्षा ग्यारह ग्यारहवीं में हूँ।
ग्यारहवीं में।
यस।
सिमुलतला आवासीय विद्यालय है ये।
Yes sir.
टॉपरों की फैक्ट्री कहा जाता रहा है। 2017 से यहाँ पर इंटरमीडिएट की परीक्षा में छात्र शामिल होने लग गए थे।
जी सर।
रिजल्ट भी दो बार सत्रह में और 2021 में टॉपर यहाँ के रहे। इस बार टॉपर नहीं है, क्या कारण रहा है?
सर इस बार टॉपर नहीं रहे हैं उसके बहुत सारे कारण हो सकते हैं, जैसे हमारा रेगुलर स्टडीज स्कूल में नहीं हो पाया, जो हमारा सबसे महत्वपूर्ण फैक्टर था। हम स्कूल में एक साथ ग्रुप स्टडीज़ करते थे, जो इस बार हम लोग नहीं कर पाए। अंतिम के एक माह भी देखें तो हमारा लॉकडाउन में ही गुजरा, जिसके कारण अच्छे तरीके से स्टडीज़ नहीं हो पाई, ग्रुप स्टडीज़ नहीं हो पाई, जिसके कारण हमारा रिजल्ट रिजल्ट बढ़िया रहा सर, लेकिन हम इस बार टॉपर्स में नहीं रहे।
मैं भी कह रहा हूँ टॉपर्स की फैक्ट्री में टॉपर्स नहीं दिख रहे। क्या नाम हुआ?
मनीष कुमार।
क्या कारण है, क्या हो गया?
सर सबसे बड़ा कारण तो लॉकडाउन रहा है। ऑनलाइन क्लास बच्चों को उतना मतलब ठीक से पढ़ाई के लिए जिस तरह यहाँ हम लोग रह के ग्रुप स्टडी करते हैं, पढ़ाई के लिए यहाँ का जो इन्वायरमेंट जो मिलता है वो घर पे हम लोग को नहीं मिला, यही सब कारण रहा है।
लॉकडाउन का पीरियड लगातार जो एनवायरनमेंट मिलना चाहिए था पढ़ाई का, वो नहीं मिल पाया, बता रहे हैं छात्र। क्या नाम हुआ आपका?
अजीत कुमार।
क्या कारण रहा है, क्या हो गया?
सर सबसे पहला कारण तो लॉकडाउन है, और एक और कारण हम लोग को जो मतलब इसके पहले जो भैया क्लास भैया यहीं से टॉपर के टॉपर बने थे, और तो उनमें तीन भैया को बुलाया गया था, तो उनमें पहला पहला भैया तो कैलाश भैया तो वो टॉपर बन गए, लेकिन आदर्श भैया जब अपना वो टॉपर नहीं थे तो जब अपना वो कॉपी मंगाए तो उसमें लिखा हुआ था कि वो लिखे थे कि बौद्ध जो बुद्ध है उनका जन्म पाँच सौ तिरसठ बीसी में हुआ था, लेकिन उसको काटा गया था। तो कहीं ना कहीं सर जो कॉपी का जो चेकिंग है उसमें कुछ ना कुछ गड़बड़ी है, जिसके कारण यहाँ का रिजल्ट और भी ख़राब होते जा रहा है। लेकिन हम लोग ये दिलासा दिलाते हैं और हम लोग भी भरसक प्रयास करेंगे कि कितना भी कोई साजिश कर ले, लेकिन हम लोग आगे बहुत अच्छा से प्रयास करेंगे और टॉपर बनेंगे।
टॉपर बनेंगे आगे आगे अच्छा प्रयास होगा। आपके विद्यालय का आज सेकंड टॉपर हुआ जो टेंथ में, टेंथ तक की पढ़ाई, क्या नाम है उनका?
टेंथ तक यहाँ से पढ़े थे। उनका नाम राजरंजन भैया हैं, जो क्लास टेंथ तक यहीं पढ़े हैं, 2015 बैच के वो थे और अभी पास आउट होके I think वो कोटा वगैरह में पढ़ रहे थे, तो उनका रिजल्ट हुआ है।
आखिर क्या कारण है? लॉकडाउन तो उनके लिए भी था।
लॉकडाउन उनके लिए भी था। सर मुझे लगता ही नहीं है कि डिस्टेंस कोर्स एजुकेशन जो है, हम लोग बिहार बोर्ड में हैं, पता नहीं बिहार से बाहर रह के कोटा में पढ़े, सबको पता है ये, लेकिन फिर भी बिहार बोर्ड में परीक्षा दिया। मतलब इससे एक बात तो पता चलता है कि बिहार बोर्ड केवल सर्टिफिकेट देता है सर, पढ़ाई हो नहीं हो कुछ नहीं, सेशन कम हो अधिक हो, लॉकडाउन लगे, बोर्ड एकदम कमिटेड है कि एक फरवरी से परीक्षा लेना है, पढ़ाई हो नहीं हो इस पर कोई फोकस नहीं है।
विद्यालय की व्यवस्था पर बात बोलिए, विद्यालय में कैसी पढ़ाई होती है आपके यहाँ पर? अभी जो पहले जैसा यहाँ पर माहौल था, जिस तरह की पढ़ाई होती थी, क्या अभी उस तरह से होता है?
देखिए सर, जैसे विद्यालय की व्यवस्था की बात है तो विद्यालय में टीचर पहले जितना थे उतना ही है। रिजल्ट प्रभावित हुआ है उसका कारण है कि लॉकडाउन एक सबसे पहला कारण है, जहाँ पे इन्वायरमेंट हम लोग को मिल पाता है यहाँ पे वो घर पे नहीं मिल पाता है सर। तो ये है। और जो टीचर के फैकल्टी है वो शुरू में जो थे वो अभी है और इसमें सुधार की ज़रूरत है सर।
और परमानेंट फैकल्टी के बहुत सारे मेंबर्स जो थे, मतलब जब हमारा विद्यालय बने था उस समय अभी I think दस टीचर छोड़ के जा चुके हैं, जिनका लेक्चरर में असिस्टेंट प्रोफेसर में हो गया, वो सब छोड़ के हाँ यहाँ पे वो चले जाते हैं तो गेस्ट फैकल्टी से काम चलाना पड़ता है हम लोगों को।
यहाँ पर अभाव है। बता रहे हैं छात्र, आप सुन रहे हैं इनका जवाब। छात्राएं भी हैं कुछ, उनसे भी बात करते हैं। क्या नाम हुआ?
प्रज्ञा।
किस क्लास में है?
कक्षा इलेवन।
अगले साल बोर्ड देना है, क्या लगता है अगले साल क्या कर पाएंगे?
सर हम लोग कोशिश करेंगे कि जो अभी जो हुआ है वो ना हो, इससे अच्छा हम लोग करें और हम लोग मतलब सिमुलतला के बच्चे हम लोग टॉप टेन में रहे सर, हमारी पूरी कोशिश रहेगी।
कोशिश होते रहना चाहिए, वाजिब बात है, सही बात कहा आपने। क्या नाम हुआ आपका?
वनीषा।
कैसी पढ़ाई चल रही है? सिमुलतला आवासीय विद्यालय की छात्रा हैं आप, काफ़ी नाम इसका रहा है, कैसी पढ़ाई चल रही है?
पढ़ाई तो ठीक ही चल रही है, बस टीचर की कमी है, परमानेंट टीचर रहने चाहिए यहाँ पे। तो हम लोग को गेस्ट फैकल्टी से काम चलाना पड़ता है, तो परमानेंट टीचर की बहाली हो जितनी जल्दी हो सके तो हम लोग अच्छा और करेंगे।
देखिए, हम बात कर रहे हैं रिजल्ट की, इंटरमीडिएट का जो आज रिजल्ट आया है, ये नहीं कह रहे कि रिजल्ट ख़राब हुआ है। टॉप Toppers की फैक्ट्री कही जाती थी, ये टॉप नहीं यहाँ पर किए हैं। क्या कारण रहा है? कुछ शिक्षा में ह्रास हुआ है क्या? कुछ नीचे चला गया है स्तर क्या?
लॉकडाउन सबसे मेन रीज़न है इसका। लॉकडाउन के कारण हम लोग जितना ग्रुप स्टडी करते थे कर नहीं पाए, और ऑनलाइन क्लास में हम लोग उतना गेन नहीं कर पाते जितना ऑफलाइन में करते हैं, तो मेन रीज़न लॉकडाउन ही है इसका।
मेन रीजन लॉकडाउन को बता रहे हैं।
सर हम लोग की पूरी कोशिश रहेगी अच्छा करने की।
इस बार जो उम्मीद थी वो उम्मीद पर खरा नहीं उतर पाया सिमुलतला, क्यों, क्या कारण है?
सर लॉकडाउन था और फिर मतलब कि कुछ कुछ मतलब परमानेंट टीचर जो अच्छे टीचर थे वो लोग चले गए, तो फिर उस टीचर उनके जगह पे आए नहीं, तो उसका भी कुछ प्रभाव रहा।
शिक्षकों की कमी, जो परमानेंट टीचर थे वो चले गए, फिर उसके बाद टीचर आए नहीं। क्या?
अभी और भी टीचर जाने वाले हैं सब परमानेंट टीचर जो अच्छे टीचर हैं।
अच्छा, तब तो और और दिक्कत होगी उसके बाद।
Yes sir.
तब कैसे क्या करना है, तो क्या कीजिएगा, कैसे किस तरह से तैयारी कीजिएगा?
हम लोग जैसे यहाँ पे रहते हैं तो हम लोग को ग्रुप डिस्कशन में भी बहुत ग्रुप डिस्कशन करने से भी हम लोग का बहुत हेल्प होता है तो ग्रुप डिस्कशन करके फिर टीचर की बहाली हो रही है।
Twenty four into seven teacher help करते हैं। सर लॉकडाउन तो सबको ही बोल रहे हैं, लेकिन लॉकडाउन के साथ साथ ये भी था, यहाँ जितने शिक्षक शिक्षक की कमी सबको ही पता है। शिक्षक की कमी होते हुए भी जितने शिक्षक थे वो ट्वेंटी फोर इंटू सेवन हम लोग के साथ काम करते थे। और जैसा सबको ही कह रहा है कि निकल रहे हैं टीचर, तो इसमें ज़रूरी नहीं है कि सब गलती हम लोग के स्कूल की है कि हम लोग बेस्ट नहीं, हम लोग बेस्ट दिए हैं, क्या पता बाहर से बेस्ट ना है, हम लोग जितना अच्छा लिखे क्या पता वो सही से चेक नहीं किए हों। ये तो हर साल की प्रॉब्लम होती है कि जाते हैं बच्चे अच्छे अच्छे देते हैं, कुछ बच्चे इसी में से पढ़ के गए, इसी शिक्षक से पढ़ के गए, वो टॉप करते हैं, कुछ अच्छे नहीं किए, कोई बहुत नीचे चले गए। इसका कारण हो सकता है वो बाहर के जो टीचर हैं जो कॉपी हमारा चेक करें वो सही से चेक नहीं किए होंगे। तो हो सकता है कि बाहर की भी गलती है, सिर्फ हमारी ही। हम लोग तो बहुत कोशिश भी करते हैं और कोशिश कर रहे हैं और किए भी हैं अच्छा यहाँ से, तो हो सकता है कि इस बार अच्छा नहीं आया हो तो बाहर की गलती हो। हम हमेशा नहीं कह सकते कि हमारे यहाँ स्कूल के बच्चे अच्छे नहीं कर रहे हैं। हाँ, हो सकती है कुछ गलती, कुछ फैकल्टीज़ हैं जो हमारे यहाँ नहीं हैं, जो बेस्ट नहीं दे सक, मतलब जिनका बेस्ट हम लोग को नहीं मिल पा रहा है, जो छोड़ के हम लोग को चले गए हैं, कुछ पाँच रह गए हैं, पहले दस थे अब पाँच हैं, तो उसका तो इफेक्ट हम लोग पर पड़ेगा, लेकिन हो सकता है बाहर के भी कुछ इफेक्ट्स हो जिनके कारण हम लोग का रिजल्ट बिगड़ सकता है।
अभी तक में आपको क्या लग रहा है जो सिमुलतला में जो पढ़ाई चल रही है, जो तैयारियां हो रही है स्टूडेंट के लिए, टॉपर्स के हिसाब से कैसा है स्तर अभी?
बेहतर है सर, जैसे पहले पढ़ाते थे सभी शिक्षक वैसे ही पढ़ा रहे हैं। पढ़ाई की व्यवस्था देखी जाए तो वो बहुत अच्छी है, बस शिक्षक की कमी, अगर वो शिक्षक आएंगे तो वो हम लोग को जो थोड़ी समय, मतलब थोड़ा समय कम मिल रहा है, जैसे एक शिक्षक है उन्होंने सबको देखना है, अब वही चार शिक्षक आएंगे तो वो हम लोग पे ज़्यादा ध्यान देंगे, यही है।
व्यवस्था विद्यालय के अंदर की जो माहौल होना चाहिए,
बहुत अच्छी है, माहौल है सर, लेकिन आ, इसमें भी कुछ कमी है। जैसे आ, आ, जैसे हम बोल रहे हैं कि शिक्षक हैं हमारे लेवल के इलेवन ट्वेल्थ में, तो सबको ही आप शुरू से भी वहाँ से पूछते आ रहे हैं, सब आपको यही जवाब मिल रहा है कि जितने शिक्षक थे चले गए हैं। तो व्यवस्था तो जैसे थी वैसे चल रही है, लेकिन उसी व्यवस्था में से कुछ निकलते जा रहे हैं, जिसके कारण जो खाली रिक्त स्थान है उसको सरकार भर नहीं पा रही है, नियुक्ति नहीं हो पा रही है परमानेंट शिक्षक की। गेस्ट फैकल्टी आते हैं, साल भर रहते हैं, फिर वो चले जाते हैं, तो हमारा जो इंट्रैक्शन है जो पहले के शिक्षक के साथ था वो टूट जाता है, बंद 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 नहीं पाता है एक साल के लिए। एक साल इनसे पढ़ रहे हैं, फिर दूसरे साल किसी और से, इसके कारण भी रिजल्ट हमारा ख़राब हो सकता है।
अमूमन देखा जा रहा था पहले की हम बात करें, काफ़ी अच्छा रिजल्ट यहाँ का हुआ करता था। इधर हाल के वर्षों में लगातार वो जो उम्मीद है यहाँ से लोगों को, जो पूरा बिहार जानता है, उसमें ह्रास हो रहा है। थोड़ा देखा जा रहा है कि टॉपर्स जितने यहाँ से निकलते थे वो नहीं निकल पा रहे हैं, कारण कुछ बता पाएंगे?
सर आ, हम तो इसका कारण नहीं बता सकते, लेकिन हमारे बच्चे यहाँ के शायद बहुत बेस्ट करते हैं। तो हमारे बच्चे बेस्ट कर रहे हैं सर, अब हम रिजल्ट का नहीं बता सकते क्यों ख़राब आ रहा है। हमारे बच्चे हमारे तरफ से बहुत बेस्ट है, बेस्ट किए भी हैं। पिछले साल भी आप देख सकते हैं कि कुछ बच्चे थे जो टॉप टेन में थे।
ठीक है, धन्यवाद। तो सुना आपने, प्रयास इनका रहता है, सिमुलतला आवासीय के छात्र और छात्राएं थी, प्रयास रहता है, मेहनत भी कर रही हैं, काफ़ी मेहनत ये लोग कर रही हैं, बहुत सहयोग भी इन्हें विद्यालय का मिलता है, जो यहाँ पर शिक्षक हैं उनका मिलता है, बावजूद रिजल्ट ऊपर नीचे होता रहता है। आगे इनका प्रयास और बेहतर करने का है और ज़रूर ये विश्वास दिला रही हैं, अपने हौसले को लगातार बढ़ाते हुए ये बता रहे हैं कि आगे जो अगला साल इनकी, इनका परीक्षा जो होगा, इंटरमीडिएट का जो परीक्षा में ये बच्चे शामिल होंगे, रिजल्ट ज़रूर बेहतर होगा। बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए Live Cities. अगर अब तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें। Facebook पर अगर आप वीडियो को देख रहे हैं तो पेज को ज़रूर लाइक कर दें और Twitter पर भी हमें फॉलो करना मत भूलिएगा। धन्यवाद।